है गाईस विलकम टू सक्सेस दिलिप में दिलिप कुमार उस वागत है अपके इस वडियो में ही तो दोस्तों आप सभी कैनिडेट के लिए बिलकुल नी और फ्रेस रिकूटमेंट लेकर आया हूँ फ्रेस नी बिलकुल जब अरजस्थ वेकेंसी जे लेकर आया हूँ जोकि व इंजिनेरिंग के कैनिडेट अपलाय कर सकते हैं अप मेलो फिमेलो सारे कैनिडेट अलिजबल हैं यह बहुत अच्छी खासी रिकूटमेंट है और बहतरीन वेकेंसीज है क्योंकि इस एंडिया में बहुत ही तेजी से हाइइ स्पीड रेल नेटवर्क को डेवलप किया जा जिसमें मेटरो रेल्स हो गया या फिर जो हॉइपर लूप ट्रेन हो गया इसको डेवलप किया जा रहा है और यह किया जा रहा एक प्राइवेट और गुनाइज़ेस्टन L&T के दवारा लार्शन अंड टर्बो के दवारा इंडिया ज में इस हाइस्पीड मेटरो डिल प् कैसे आपको मिलेगी कौन-कौन से ट्रेड और ब्रांच के केंडेड अपलाय कर सकते हैं लेजबी कंडिशन सेलेक्शन प्रॉसस्स क्या होगा सब कुछ डिटेल वीडियो में हम चर्चा करेंगा स्टार्ट करते हैं आगे बढ़ने से पेरे चैनल पेकर आप नए हैं आपको हमेशा मिलते रहे साथ में अपना ट्रेड अपना ब्रांच जरूर कमेंट करें ताकि मैं आपको पीन कर दूं कमेंट में कि आप अलिजबल हो अधवा नहीं अलिजबल हो इस प्रोग्राम के लिए ओल एंडिया के फ्रेशर केंडिट आवेदन कर सकते हैं हलाकि ये फ्रोग्राम बहुत पहले लांच की गई है लेकिन इसकी ओनलाइन रजिस्ट्रेशन की डिट एक्स्टेंड हो चुकी है जिहां अब ये रजिस्ट्रेशन आप 15 अगस्त 2024 तक कर स हो किसी भी ब्रांच से अपने भी बिड़ेक कर रहे हो एनी ब्रांच के कैंडिडिट फ्रेशर कैंडिडिट अपला यहां पर कर सकते हैं और ये एक्जाम सापका 17-18 अगस्त 2024 को कंड़ेट कर रहे जागी इंड्रेंस एक्जाम की कुछ भी होगी 125 रुपे और जनरल के एक्जाम में जैसा भी पॉफमेंस आएगा अगर आपका रेंक अच्छा आता है तो उसके अंसाथ से आपको स्कॉलर सी भी प्रवैट की जाएगी आप डिप्लोमा डिग्री 10 पास 12 पास जो भी हैं सारे कैनिडिट रेजिस्टेशन कर सकते हैं इस लिंक पे क्लिक करके आप प्रेश्टेशन कर लेना लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है 15 अगर्स 2024 से पहले एक्जाम के बाद किसी एक कोर्स में जोईन करना होगा इन में से बहुत सब्सक्राइब डिफरेंट डिफरेंट कोर्सेस अब लेवल हैं जहां पे किसी भी एक पडिगुलर कोर्स को आप जोईन कर सकते हैं और इन्हें करने के बाद आप इंडियास के टॉप MNCs में जोब आप आ सकते हैं तो हरी अब गाईस लिंक को सारे डिस्क्रिप्शन में मौज़ोद हैं तो गाईस यह है आपका ओफीशल नोडिफिकेशन जो की रिलीस की गई है हाई नेटवर्क प्रोजेक्ट और ये वेकिंसी लिका ली गई है L&T की दरब से और L&T की HR की दरब से रिक्रूट में निकाली गई है जिनका नाम गौता मार है लिंक्डिन पर ये वेकिंसी पब्लिस की गई है अगर आपने अभी तक लिंक्डिन पर अपना एकाउंट एक जीता जाकता है लिंक्डिन अगर आपने एकाउंट नहीं क्रियेट किया है तो एक दिन मैं फ्रेस रिक्रूट्मेंट लेकर आओं मतलब फ्रेस एप्लिकेशन प्रॉसस लेकर आओंगा लिंक्डिन की जो की आप स्टेप बाई स्टेप आप रजिस्टेशन कर पाओगे यह बहुत सारे कैनिडेट का सवाल है अगर आप चाहते हैं तो इसके बारे में कमेंट में बताना मुझे तो यही वेकेंसी जे आप देख सकते हैं टोटली एचा डिपार्टमेंट में वर्क करती है यह गौता मार और बहतरीन एचा रहे हैं इनके दवारा हमेशा रिक्रू की रिक्रूटमेंट है बड़ जो प्रॉजेक्ट होगा हाई स्पीड रेल एंड मेट्रो प्रॉजेक्ट तो आपकी जौब दो डिपार्टमेंट लग सकती है हाई स्पीड रेल नेटवर्क अलग होता है मेट्रो आपको पता है एक्सप्रॉक्स हरे कैंडिट को हाई इसों में बुलेट रेन तो बुलेट रेन प्रोजेक्ट मानो या फिर हाइस पीड रेल नेटवर्क किसी पर काम चीएल रहा है जिसको लेकर आप सभी कैनिडेट के लिए मुंबई कॉलकाता पटना और डैली में जॉब्स आपकी लगने वाली है चारों सिटी में कहीं पर भी सबसे पहले जो टर्नल में वेकिंसी है तो मैनेजर या फिर इंजिनियर की वेकिंसी है एक्जिकिशन जो स्टेशन या फिर जो पीलिंग में रिक्रूटमेंट है जो बड़े बड़े पीलर होते हैं स्टेशन होते हैं उसमें वेकिंसी इसमें भी इंजिनियर और प्रेकास् सारी वेकंसिएप्रॉक्समेटली सारी पोस्ट आपने इंजीनियर की देखी होगी उसके बाद जो है ढोलदो डूसरी एपर मेलoh अपडेट है जिसने की टनल में फ़ॉर्मैन की वेकंसिज है ईग्जेक्विशिन्ज में यहां पर भी formant की vacancy, precast में यहां पर भी formant की vacancy तो यह जो formant की recruitment है, यही आप सभी ITI student के लिए है या फिर 12 pass candidate के लिए, तो जो भी ITI pass out student है इसी formant में आप apply करोगा, क्योंगि यह आपके लिए job है पाकि बहुत जो engineering के लिए recruitment, engineer की vacancy जहां पर देखने को मिल रही है, manager के साथ वो सारे B.B.Tech की candidate apply कर सकते हैं जो phrase engineer की recruitment है, वो एक diploma candidate के लिए है जैसे कि manager engineer में PC, graduation, diploma in engineering कर रखी हो only for AICT या फिर UGC, abrupt college से आप basic apply कर सकते हैं और जो formant की recruitment है, इसमें 10 pass, 12 pass और ITI की candidate apply कर सकते हैं देखे गाई जिसमें जो भी आपकी engineering degree है, जो से एक बार branch में बता देता हूँ आपने electrical से हो, mechanical से हो, या फिर आपने civil से engineering कर रखी है तो ये सारे candidate apply कर सकते हैं, electrical, mechanical और civil engineering same यहाँ पर आएगा ITI student के लिए, तो अगर आपने ITI electrician से कर रखी हो fitters हो गया, machinist हो गया, welder हो गया, या फिर आपने formants से कर रखी हो, भी eligible यहाँ पर apply कर सकते हैं जो mining mat की होती है, 10th pass करके आपने experience ले लिए formants की, तो भी candidate eligible है apply करने के लिए branch or trade में बता चुका हूँ, कोई doubt नहीं होनी चाहिए, देखें इसमें experience required होगी, experience अगर आपने नहीं किये, तो आपके पास NAC का certificate है, यहने कि national apprenticeship का certificate हो गया, अगर आपने ITI pass out करके, जिसे की sale से apprenticeship कर लिया मालो, railway से apprenticeship कर लिया, सोच लो, अब जो candidate ITI pass out करके, railway government of India से apprenticeship करके, L& कर रही है, और आपने directly government से training लेके जारा हो, without any experience आपकी यहां पर job लग जाएगी, approximately आपके पास यहां तो experience हो, नहीं तो NAC हो, जैसे sale हो गया, यहां फिर आपका railway, ओके गैस, तो यह recruitment है, same diploma, बिटेक वालों का भी हां पर recruitment के अंसार आपको experience मांगा जागा, minimum यहां पर 3 साल का रखा गया है, आप पर depend करता है, किस field में आपका कितना है, यहां पर जो भी walk and interviews के लिए जाओगे, अपना pen card, अपनी सारी details, last में 3 मंत की आपकी pay slip भी लेकर जाना होगा, अपने apprenticeship किया है, तो उसकी भी pay slip मिलती है, walk and drive मुंबई में आपकी walk and interviews होने वाली है, reporting time 9 बजे से लेकर एक बिज़े के बीच में, दो दिन interview होए, दो नो दिन, टीन अगस्त को इंजिनियर के interview होए, डिपलोमा और बिटेक वालों का, चार अगस्त को only 10 पास, 12 पास या फिर ITI pass out के लिए interview होगी, so amazing recruitment है, अगर आप interested है, तो आप यहां पर जा सकते हैं, नई तो एक link का registration का, देख सकते हैं, registration using following link, इस registration link पे आपको अपना registration या फिर updated CV जो रिजूम है, with cover letter लगा के यहां पे आपको send कर देनी है, प्लस apply कर देनी है, ओके इस पर apply करना है, इसका link आपको directly description मिल जागी, और जो भी candidate यहां पे जाना चाहता, मैं पहले बोल दूं, उसका nearest, जो locations क के नियरेश कम से कम 80 km के दायरे में, आपका location से interview का तभी आप जाएं, आने था नहीं जाएं, यह नहीं कि धनवाद से और चले जाओ, मुंबई interview देना, बाद में पता चला, आपका हुआ भी नहीं जोट मोट का waste होगा, तो एक चीज करो, सबसे पहले जो distance, जादा travel दूर जाएं, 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